Hi everyone, welcome to my channel. My name is Priya Dhogra and I'm back again with another video. So, आज की इस वीडियो में आपको मैं World's Best University, मानी जाती है Stanford University, उसकी तरफ से एक free course आपको प्रोवाइट करने वाली हूँ. उनके official platform पे ये course launch किया गया है. अगर course की बात करूँ तो आपको यहाँ पे internet of things, इसके बारे में आप जानते ही होंगे, उस पे आपको free course मिलने वाला है. किस तरह से आप enroll कर सकते हैं, मैं आपको पहले ही बता देती हूँ, enrollment का process थोड़ा सा confusing रहेगा. So, आप इस video को complete watch कीजिए ताकि आपको सारी चीज़े पता चल सके, मैं हर एक step आपको जो है वो यहाँ पे detail में समझाने वाली हूँ. साथी में certification के उपर भी बात करने वाले हैं, और Stanford University की तरफ से अगर आप और courses धूनना चाहते हैं या आपको चाहिए, तो आपको और कहां मिल सकते हैं, उसके बारे में भी आज मैं आपको complete information दूँगी. So, चलिए शुरू करते हैं आज की इस video को without wasting any time. Let's get into the video. Before starting the video, I would like to request all my viewers. If you are new to my channel, then please go and subscribe to it. And don't forget to hit the bell icon so that you never miss an update. Also, I am active on my Telegram channel and my WhatsApp group. So, if you want to ask me anything related to free courses, certification, or anything related to your career, then you can join me there. सबसे पहले चलते हैं, Stanford की official platform पर. यहाँ पर आपको कोर्स मिल रहा है, Introduction to Internet of Things. You guys can see, यह आपका कोर्स है, यहाँ पर सारे instructors का नाम भी mention किया गया है, जो आपको यहाँ पर पढ़ाने वाले हैं. आपको यह कोर्स completely online मिलेगा, साथ में आप देख सकते हैं, fees कोई नहीं आपको यहाँ पर charge की जा रही है. 60 days का कोर्स है, आपको 60 days के अंदर अंदर यह कोर्स जो है, वो complete करना होगा. बाकी कोर्स materials जो है, वो available है download के लिए, तो अगर आप download करके पढ़ना जाते हैं, आप वो भी कर सकते हैं. तो यहाँ पर description में आपके पास जो है, वो internet of things के हर एक चीज़ बताएगी है, कि इस कोर्स के अंदर क्या-क्या चीज़े include की जाने वाली है. टोटल पांच modules रहेंगे, cool applications, sensors, embedded system, networking and circuits. यह एक short course तरह से design किया गया है, short course की तरह से, यह course करने के बाद आपको जो है, वो internet of things की एक अच्छी खासी knowledge मिल जाएगी, वो भी सबसे अच्छी university Stanford की तरफ से. बात करते हैं, enrollment कैसे करनी है, so enrollment के लिए आप देख सकते हैं, आपर enroll now का button दिया गया है, जैसे आप यहाँ पर click करेंगे, जो course है, यहाँ पर cart पे add हो जाता है, जैसे cart में add हो जाता है, आप देख सकते हैं, यहाँ पर कोई भी आपका पैसा आप से charge नहीं किया जा रहा है, just आपको चेक आउट पे क्लिक करना है, चेक आउट पे क्लिक करते हैं यह पहले पूछेगा कि आप यहाँ पे नियू यूजर है या आपका अल्रेडी अकाउंट एक्जिस्ट करता है, अगर अल्रेडी करता है आप एमेल आइडी पासवर्ड के साथ आप लॉग इन कर लीजे, आपसे आपकी personal information पूछी जाएगी, आप वो सारी चीज़े एंटर कर सकते हैं, लास्ट में आपसे initials पूछे जाएंगे, तो make sure आप वहाँ पे alphabetic order में ही कुछ भी आप लिख सकते हैं, जो भी alphabets हैं वो ही आप use कीजे, otherwise वो आपको वहाँ पे error दिखाएगा, एक बार है mystranford connection पे, यह link उपर दिया गया है, जैसे आप यहाँ पे click करेंगे, आपके पास जो है, आपका login के लिए फिर से बोला जाएगा, so एक बार आपके जो username आपने रखा होगा, जो password आपने रखा होगा, उसके साथ आप login यहाँ पे कर लीजे, login करने के बाद आपका course पे पूरा अपना module देख सकते हैं, total 84 items है, हर एक आपको यहाँ पे module देख लीजे, आपको किस तरह से design किया गया है, so यह सारी videos आपको watch करनी है, एक बार जब आप इस सारी videos watch कर लेंगे, end में आपके पास course evaluation आएगी, so course evaluation अभी तक आप देख सकते हैं, बंध है क्योंकि मैं ने कोई module यहाँ पे complete नहीं किया है, एक बार जब आप कर लेंगे, तो आपको यहाँ पे course को evaluate भी करना होगा, रही बात certificate की, so short course में आपको certificate offer नहीं किया जाता है, बट course काफी अच्छा है, so I thought आपके साथ share करना चाहिए, अगर आपको Stanford की तरफ से certificate चाहिए, तो आप इनक अगर आप Stanford की तरफ से कोई course करना चाहते हैं, कोई certificate लेना चाहते हैं, तो आप Coursera के platform में जाके इनके certificate ले सकते हैं, in case अगर आप ही तक आप यह नहीं जानते कि Coursera का कोई भी course, अगर आप free of cost करना चाहते हैं, वैसे तो यहाँ पे आपको paid courses मलते हैं, certificate paid रहता है, तो trick share करती हूँ, जिसके तरूँ आप कोई भी course Coursera पे free of cost कर सकते हैं, बात रहीं अगर आपको Stanford के official platform पे ही certificate चाहिए, तो इनका एक graduate program होता है, आप उस पे click कर सकते हैं, यहाँ पे आपको कुछ amount जो है वो आपसे charge किया जाएगा, आपका course यहाँ पे रहेगा, आप यहाँ प पे बिलेगा, fees आपकी यहाँ पे charge की जाएगी, और इसी तरह का course आपको यहाँ पे मिलने वाला है, एक complete bachelor degree आप उसको समझ सकते हैं, यह आप देख सकते हैं, इंटरनेट अफ तिंग्स, graduate certificate इसको बोला जा रहा है, यह Stanford की तरफ से आपको यहाँ पे graduate certificate उफर किया जाएगा So I hope आपको अभी तक सारी details पता चल गी हैं किस तरह से Stanford की तरफ से आप free course कर सकते हैं, certificate का क्या process रहेगा, I hope आपको सारी चीजने clear हो गए होंगी, in case अगर कोई doubt रहता है, तो अब मुझे पूछ सकते हैं comment section में, या आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं, मेरे whatsapp group में और मेरे telegram चानल पर, link आपको नीचे description पर मिल जाएगा, so मिलते हैं next की video में, तब तक के लिए thank you so much, have a good day.